जहां भी भ्रष्टाचार का नाम आता है, wherever there is name of corruption, the name of Congress has to be there. वहां जहां भ्रष्टाचार का नाम आएगा वहां congress का नाम होना अत्यंत अनिवार्य है। बिना congress के कोई भ्रष्टाचार हो ही नहीं सकती है। और आज जिस प्रकार का विषय उजागर हुआ है वो अपने आप में बहुत चिंताजनक है और कहीं ना कहीं ये दिखाता है कि जिन विषयों पर विश्वास होना चाहिए उन विषयों को दरकिनार करके विश्वास में धोखा दिया है। जनता विश्वास करके पीएम नेशनल रिलीफ फंड में डोनेशन देती है और जनता के इसी विश्वास पे विश्वासघात करने का काम congress पार्टी ने किया है। जैसे कि नड्डा जी ने कहा है, one family's hunger for wealth has cost the nation immensely. यह जो परिवार है, ये जो देश में एक ऐसा परिवार है जो सोचती है कि देश उसी का है, इसी परिवार ने अपने हंगर फॉर वेल्थ के लिए कि सारा जायदाद सारे पैसे हमारे ही पास आ जाएं, उस कारण से जिस प्रकार के घृणित कृत्य को अंजाम दिया है उसका आज पर्दाफाश हम करने वाले हैं। बंधु, आप जानते हैं 1948 से पीएम नेशनल रिलीफ फंड नामक एक फंड चलता है। इस फंड का मुख्य काम क्या है? इस फंड का मुख्य काम है जो लोग नेचुरल कैलामिटीज में मारे जाते हैं उनके परिवारों के विषय में चिंता करना और उनके विश्वास को जीतना, उनको खड़ा करना, उनको आगे बढ़ाने का प्रयास करना। और ये जो डोनेशन होता है ये आप और हम करते हैं, अर्थात जनता के द्वारा डोनेट किया जाता है। बंधुगण, इस परिवार ने, ये जो वाड्रा गांधी परिवार है, इस परिवार ने जिस प्रकार पीएम नेशनल रिलीफ फंड के पैसे को अपने स्वार्थ के लिए इस्तेमाल किया है, यह अपने आप में घृणक है, ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है, भ्रष्टाचार की पराकाष्ठा है। आप जानते हैं पीएम नेशनल रिलीफ फंड के जो, जो बोर्ड था, अनेकों वर्षों तक एक कानून बनाया गया था congress के समय में कि जो पीएम नेशनल रिलीफ फंड होगा उसके बोर्ड में सदैव ही national president of Congress party रहेगी। congress पार्टी की जो नेशनल प्रेसिडेंट है, जो भी वो सोनिया जी हो या राहुल जी हो, जो भी प्रेसिडेंट रहेगा congress पार्टी का वो बोर्ड में रहेगा। और पीएम नेशनल रिलीफ फंड से जो पैसा रिलीज होता है किसी भी संस्था के लिए और किसी भी काम के लिए, तो प्राइम मिनिस्टर, पहले यह था कि congress पार्टी भी रिलीज करती थी, मगर बाद में आया कि प्राइम मिनिस्टर के द्वारा रिलीज होता है। तो प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह थे, जिस काल के विषय में हम बात करने वाले हैं। आप जानते हैं मनमोहन सिंह तो प्रधानमंत्री केवल नाम मात्र के थे, सुपर पीएम कौन थी यह आप भी जानते हैं। सुपर पीएम वो sonia gandhi. She was in the board of the prime minister national relief fund and money was diverted from the prime minister national relief fund to the rajeev gandhi foundation. ये राजीव गांधी फाउंडेशन एक परिवार का फाउंडेशन है। यह राजीव गांधी पूर्व प्रधानमंत्री जी के नाम पे यह परिवार चलाती है। उसके बोर्ड में भी sonia gandhi है। She chairs the foundation. Rajiv Gandhi foundation को कोई चेयर करता है, उसके सबसे बड़े पद पे कोई बैठा है, आसीन है, तो वो sonia gandhi जी है। पीएम नेशनल रिलीफ फंड में भी sonia gandhi राजीव गांधी फाउंडेशन में भी sonia gandhi, और जिस प्रकार से पीएम नेशनल रिलीफ फंड का पैसा ये डाइवर्ट होके जा रहा है राजीव गांधी फाउंडेशन में, इट स्पीक्स वॉल्यूम्स, ये बहुत कुछ कहता है कि किस प्रकार केवल और केवल ये जो फाउंडेशन बनाई गई थी ये पैसे के आदान प्रदान के लिए, पैसे बनाने के लिए और भ्रष्टाचार का एक माध्यम था, एक शेल कंपनी की तरह ये काम कर रही थी। राजीव गांधी फाउंडेशन में पैसे देश का इस्तेमाल करके जिस प्रकार से ये देश को बेचने का काम मां बेटे कर रहे हैं, ये मैंने आपके सामने आज उजागर किया है। बंधुगण, ये कागज आदरणीय नड्डा जी ने ट्वीट भी किया है, आप सबने देखा होगा, टेलीविजन चैनल्स दिखा भी रहे हैं कि आप देख सकते हैं ये partner organisation and donor of the year 2007-2008 for राजीव गांधी फाउंडेशन, और यहां आप देख सकते हैं prime minister's national relief fund. आप सब देखें कि किस प्रकार खुद उन्होंने डिक्लेयर किया है कि हमने पीएमएनआरएफ से पैसे लिए, केवल एक बार नहीं, तीन बार लिया है। ये तो 2007 और 8 का था, ये 2005 और 6 का भी देखिए। 2005-6 में भी आप डोनर्स की लिस्ट में देखेंगे तो पीएमएनआरएफ मेंशन है। तीन तीन बार प्रकार से पीएमएनआरएफ से राजीव गांधी फाउंडेशन में पैसा डाइवर्ट करना, अपने परिवार के लिए डाइवर्ट करना। अंत में मैं इतना ही कहना चाहूंगा बंधुओं, the foundation of Congress party is based on corruption. ये जो मल्टीपल शेल कंपनीज बना के मां बेटे और कांग्रेस पार्टी अपने परिवार को अमीर बनाने की कोशिश करती है, उसका नतीजा है। आप, आप देखिए ये फाउंडेशन कौन कौन से हैं। आज तो हमने कल भी आदरणीय नड्डा जी ने और आज भी आदरणीय नड्डा जी ने ये खुलासा किया है राजीव गांधी फाउंडेशन के बारे में। आप चार पिलर देखिए जिस पे कांग्रेस खड़ी है, राजीव गांधी फाउंडेशन, national Herald, Young India, rahul gandhi की कंपनी थी यंग इंडिया, और एक कंपनी थी बैकऑप्स, आपको याद होगा, वो लंदन में भी कारोबार करता था सब, वहां भी घर इत्यादि खरीदते थे। तो ये फाउंडेशंस पे कांग्रेस पार्टी खड़ी हुई है। ये सारे भ्रष्ट कंपनियां, ऐसी कंपनियां जिनको शेल कंपनी कहना बुरा नहीं होगा, जो देश को धोखा देकर पैसा ऐंठते हैं लोगों से और उसको केवल और केवल एक परिवार के निहित स्वार्थ के लिए इस्तेमाल करते हैं। आज तो ये कहना अतिशयोक्ति नहीं होगा कि corruption and conspiracy is thy name, corruption and conspiracy is thy name Congress. Congress, अगर आपका कभी पर्यायवाची शब्द व्याकरण में भविष्य में लिखा जाएगा तो पर्यायवाची शब्दों में लिखा जाएगा कि भ्रष्टाचार माने कांग्रेस, षड्यंत्र माने कांग्रेस। यही सच्चाई है। और जिस प्रकार से रोज मां बेटे के खुलासे हो रहे हैं, मुझे लगता है कि तुरंत सोनिया जी को प्रेस कॉन्फ्रेंस करके चीन के बारे में भारत के सेना के मोराल को डाउन करने के लिए तुरंत वो कागज लेके आके एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करती हैं। जब परिवार का खुलासा हो रहा है, क्यों नहीं वो खुलासा करने के लिए आती हैं? वो क्यों नहीं आके सफाई देती हैं? उनको सब पूरे दुनिया से मां बेटे को सफाई चाहिए। प्रधानमंत्री बोले, आर्मी के चीफ बोले, वित्त मंत्री बोले, डिफेंस मिनिस्टर बोले, रक्षा मंत्री बोले, सभी बोले, ये ट्वीट ट्वीट खेलते रहते हैं। ये इतना बड़ा जो उजागर किया गया है, ये क्यों नहीं बोले?
ये क्यों नहीं बोले? राजमाता है क्या कि आप नहीं बोलेंगे और बाकी सब बोलेंगे और आप चुप रहेंगे? You are no queen madam, you have written the script of corruption, you have to come and explain. Thank you.
Sir, इसमें चूंकि इतना बड़ा मामला हुआ है, चार टेंडरों की आपने बात की है, तो अब चूंकि आप सत्ता में हैं सर, तो इसका ऑडिट होना चाहिए और इस पर अब कुछ कार्रवाई भी होनी चाहिए, आप मांग करेंगे?
देखिए, इस पे बिल्कुल सरकार इसका दृष्टिकोण इस दृष्टिकोण से देखेगी कि इसका ऑडिट होना चाहिए और जांच होनी चाहिए कि नहीं। No corruption can ever go uninvestigated. जहां करप्शन हुआ है उसका इन्वेस्टिगेशन होगा और ये congress की एक आदत है। आप देखिएगा, अभी एक घंटे बाद उनके कोई रणदीप सुरजेवाला जी आके प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और फिर बोलेंगे अगर भ्रष्टाचार होता है तो जांच क्यों नहीं करते, जांच करा लो, जांच करा लो। और जैसे ही जांच कराएंगे उसके अगले दिन फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, ये तो बदले की राजनीति है। ये बदले की राजनीति नहीं है, ये देश के जनता के पॉकेटमारी जो की है मां बेटे ने, उसकी जांच अवश्य, हम तो एक पार्टी है, मैं सरकार की तरफ से नहीं कह सकता हूं, मैं जरूर मानता हूं ये सब खुलासा होगा। बहुत बहुत धन्यवाद।